हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने YouTube channel tech master education में। और आज की इस वीडियो में एक बहुत ही इंटरेस्टिंग गेम के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, जिसको हम जानते हैं google dinosaur game के नाम से। तो आज की इस वीडियो का जो हमारा टॉपिक है वो यह है कि हम जब भी इंटरनेट से कनेक्टेड नहीं होते हैं तो हमारे पास नो इंटरनेट का एक ऑप्शन आता है, जिसके अंदर कुछ इस तरीके का इंटरफेस जो है हमारे Google में ओपन होता है और इस गेम को जो है हम google dinosaur game के नाम से भी जानते हैं। तो एक बार हम इसका इंटरफेस देख लेते हैं कैसे हमारा Google Chrome के अंदर जब हम इंटरनेट से कनेक्ट नहीं होते हैं तो ये कैसा दिखता है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं मैं मेरे Google Chrome के web ब्राउज़र पे आ चुका हूँ। अब मैं यहाँ पे कुछ भी चीज़ सर्च करता हूँ, जैसे मैंने सर्च किया tech master और एंटर प्रेस करता हूँ, और अगर मैं उस टाइम इंटरनेट से कनेक्टेड नहीं हूँ या ड्यूरिंग किसी इनकनेक्टिविटी की वजह से मेरा इंटरनेट लॉस हो जाता है तो हम फ्री टाइम में क्या करते हैं, इस गेम को ट्राई करते हैं। तो जैसे मैं यहाँ पे स्पेस को प्रेस करता हूँ, मेरा ये जो गेम जो है यहाँ पे स्टार्ट हो जाता है और स्पेस बटन की हेल्प से मैं इन हर्डल्स को क्लियर करता हूँ। तो जब जब मैं स्पेस बटन को प्रेस करूँगा मैं इस हर्डल्स को क्लियर करता जाऊँगा और अपने गेम में कंटिन्यू रहूँगा। लेकिन जैसे मैं इन हर्डल से टच हुआ मेरा गेम जो है यहाँ पे ओवर हो जाएगा। तो हमारी आज की इस वीडियो का मेन पर्पस यही है कि अगर हमारा गेम ओवर हो जाता है तो हम इसको अनलिमिटेडली स्कोर कैसे करेंगे, यानी कि ये जो हमारा Google Chrome का dinosaur game है इसे हम हैक करेंगे, यानी कि hack Google Chrome dinosaur game. तो इसके लिए हमें जो है एक सिंगल लाइन ऑफ कोड लिखना होगा एज ए प्रोग्रामर, या अगर आप प्रोग्रामर भी नहीं है तो आप एक सिंगल लाइन ऑफ कोड को टाइप कर सकते हैं और उससे आपका ये जो google dinosaur game है ये अनलिमिटेडली आपके लिए स्कोर करता चला जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि वो सिंगल लाइन ऑफ कोड को हम कैसे टाइप कर सकते हैं। तो हमारे उस सिंगल लाइन ऑफ कोड को टाइप करने के लिए हमें हमारे Google Chrome के डायनो गेम के इंटरफेस पे आना है और वहाँ पे हमें माउस की हेल्प से राइट क्लिक करना है and then last option inspect पे क्लिक करना है। हम इंस्पेक्ट पे जो है हमारे shortcut की की हेल्प से भी आ सकते हैं, कंट्रोल शिफ्ट आई की हेल्प से। जैसे ही हम हमारा इंस्पेक्ट बटन ओपन कर लेते हैं, हमारी कुछ इस टाइप की विंडो जो है ओपन हो जाएगी, जिसके अंदर हमारा फर्स्ट स्टेप होगा एलिमेंट्स का, जिसके अंदर हमारी कुछ एच टी एम एल की कोड जो है वो यहाँ पे टाइप रहेगी, जिसको हमें बिल्कुल भी टच नहीं करना है। हमें इसके सेकंड टैब कंसोल पे क्लिक करना है और वहीं पे जो है हम हमारा single line of code type करेंगे। और जो हमारा सिंगल लाइन ऑफ कोड है वो ये है कि रनर, जिसका हम जो है यहाँ पे आर कैपिटल रखेंगे, dot instance underscore dot game over, जिसका हम यहाँ पे ओ कैपिटल रखेंगे, is equal to round bracket open and close is equal to greater than का symbol space round bracket open and close. जैसे ही जो है हम हमारा ये single line of code type करके एंटर प्रेस करेंगे तो लास्ट में हमने कुछ सिंबल्स टाइप किए हैं, वो एज it is symbol जो है यहाँ पे हमें शो होने लगेंगे। और ऐसे सिंबल्स अगर हमें एज it is show होने लगते हैं तो इसका मतलब है कि हमने हमारा कोड जो है करेक्टली टाइप किया है। तो जैसे ही हम ये हमारा कोड टाइप कर लेते हैं उसके बाद हमें हमारी इस कोड विंडो को जो है क्लोज कर देना है एंड then हमारे डायनो गेम के इंटरफेस पे आके हमें इस गेम को रीट्राई करना है। और अब इस सिंगल लाइन ऑफ कोड के बाद आप देखेंगे कि हमारा जो डायनो गेम है उसके अंदर जो हमारा डायनो है वो इन हर्डल्स को विदाउट टच करते हुए आगे बढ़ता रहेगा और हमारे लिए इस गेम में जो है अनलिमिटेडली स्कोर करेगा। तो जैसे कि आपने इस वीडियो में देखा, एक सिंगल लाइन ऑफ कोड की हेल्प से जो है हमने हमारे डायनो गेम का जो है Unlimited score करने का तरीका यहाँ पे सीख लिया with the help of single line of code. और आप देखते ही जाएंगे कि जो हमारा डायनो है वो इसको अनलिमिटेडली स्कोर करता जाएगा जब तक कि हम या तो इस विंडो को रिफ्रेश नहीं कर देते हैं या फिर इस टैब को क्लोज नहीं कर देते हैं।